तो है guys, welcome back to my YouTube channel. तो लेकर आ गया हूँ swallowed star next in novel की episode नंबर 43 को लेकर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि अभी तक हमने पिछले एपिसोड में देखा कि Luo Feng अपने जीवन का रास्ते को खोज रहा होता है। वो ये जानना चाहता था कि आखिरकार उसकी कल्टीवेशन करने का महत्व क्यों है। वो ये जानना चाहता था कि आखिर लाइफ और डिस्ट्रक्शन है क्या, ज़िंदगी जीना और ज़िंदगी को डिस्ट्रक्ट करना ये होता क्या है, आखिरकार ये कैसे एक दूसरे से लिंक है। तो ये सारी चीज़ें पिछले एपिसोड में हुई थी। और अब फिर हमें सीन चेंज कर दिखाया जाता है अलग से सिटी लॉर्ड के मेंशन का सीन का, जहाँ पे फाइव लीडर्स आए हुए होते हैं और सामने आर्मर्ड वुमेन होती है जिसको सभी लोग यहाँ पे झुक के सलाम ठोक रहे होते हैं और उसकी पावर बहुत ज़्यादा होती है। और हमें बताया जाता है कि वो यू सियान टियानू होती है जो कि थ्री फाइव चिल्ड्रन में से एक में से होती है, जिसकी पावर लेवल अलग ही लेवल की होती है। उसके सामने हर बंदा झुक के रहता है। अब यहाँ पे वो हंसते हुए कहती है कि मैंने सुना है कि मेरे फादर, जिस फादर ने एक बंदे जो कि सिर्फ इटर्नल ट्रू गॉड है जिसका नाम लुओ है, उसके बारे में बात की है कि वो बंदा बहुत ही अच्छा है, उसकी स्ट्रेंथ भी योंग को सरपास कर दी है। तो वहाँ पे सिटी लॉर्ड के अंदर का बंदा एक कहता है कि हाँ लुए है के स्ट्रेंथ तो देखा जाए तो हमारे किंगडम के टॉप इटर्नल ट्रू गॉड से भी ज़्यादा है, लेकिन देखा जाए तो अभी की फ़िलहाल उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी नहीं है। अब वो सब ऐसे Luo Feng के बारे में बात कर रहे होते हैं तो बकवासी बात है जिसको कि मैं स्किप करता हूँ। और वहाँ पे वो लेडी कहती है कि मुझे उससे मिलना है, मतलब वो Luo Feng से मिलना चाहती थी क्योंकि उसने भी बहुत सारी चीज़ें Luo Feng के बारे में सुन रखी होती है। और फिर हमें सीन चेंज करके उस आर्मर नंबर 913 के मैंशन को दिखाया जाता है, जहाँ पर Luo Feng ने specially eternal true god black butcher को बुलाया होता है Luo Feng को खाना बनाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे यू सियान टियानू आने वाली है, वही जो कि अभी मैंने बताया जो कि you kingdom की डॉटर होती है, जो कि एक नोबल स्टेटस की होती है और वो गॉड किंग को रिप्रेजेंट करती है, मतलब उसकी औहदा, उसकी जो पावर, उसकी जो अथॉरिटी है वो बहुत बढ़कर है, इसलिए Luo Feng उसको अच्छे से फॉर्मेलिटी के साथ ट्रीट करना चाहता था। फिर हमें यू सियान को दिखाया जाता है जो कि वहाँ पे आई हुई होती है Luo Feng से मिलने के लिए, और साथ में उसे यूनिक फ्लेवर भी मिला होता है जो कि ब्लैक बचर ने अपने हाथों से बहुत ही बेहतरीन बनाया होता है, जिसको खाकर वो बहुत ही खुश हो जाती है क्योंकि ऐसा खाना उसने पहली बार ही खाया होता है। और ब्लैक बचर एक इटर्नल ट्रू गॉड था और इटर्नल ट्रू गॉड के हाथों से बना हुआ खाना खाना मतलब समझ रहे हो क्या ही बात होगी। और फिर Luo Feng क्या था कि हाँ ब्लैक बच्चर की जो कलिनरी स्किल्स है, मतलब खाने बनाने की स्किल्स, वो सच में इम्प्रेसिव है। तो यूसी आंटी आन्यू कहती है कि हाँ वे मेरे टेस्ट को सूट कर रही है और ये बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइंग है। और वो कहती है कि ला लुओ ही क्या आप अपने ब्लैक बच्चर को यहाँ पे इन्वाइट कर सकते हैं? तो Luo Feng कहता है क्यों नहीं, जिसके बाद वो ब्लैक बच्चर को मैसेज भेजकर वहाँ पे बुला लेते हैं। और फिर दिखाया जाता है कि वहाँ पवेलियन में सिर्फ Luo Feng, यूसी आंटी सिटी लॉर्ड्स भी मौजूद होते हैं और वहाँ पे ब्लैक बच्चर भी आ जाता है। ब्लैक बच्चर को इन सब के आइडेंटिटी के बारे में पता था कि इन सब के जो सामने बंदे खड़े हैं वो कितने पावरफुल बंदे, कितने खतरनाक, कितने अथॉरिटी वाले बंदे मौजूद है, इसलिए वो थोड़ा सा नर्वस भी हो रहा होता है। आफ्टर वो वो यहाँ पे किंग ऑफ यू किंगडम की डॉटर होती है जिसकी अथॉरिटी चाहे तो उसको एक ही झटके में मरवा सकती थी अगर उसने कुछ गलत किया। अब यहाँ पे दिखाया जाता है ब्लैक बच्चर को जो बहुत ही रिस्पेक्टफुल होते हुए कहता है सबको मेरा ग्रीटिंग्स। अब यू सियांटियन उसकी तरफ देख कर कहती है तो तुम ही हो ब्लैक बच्चर, तुम्हारे खाने बनाने की स्किल्स तो बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है और मैं इसको पसंद भी कर रही हूँ। क्या तुम हमारे साथ हमारे कैपिटल में जाना चाहोगे ताकि तुम हमारे रेसिडेंस में सेफ बन सको। अब ये सुनकर तो ब्लैक बच्चर पूरी तरीके से हैरान हो जाता है क्योंकि ब्लैक बच्चर सिर्फ एक छोटे से फायर रेस्टोरेंट में काम कर रहा होता है। अभी उसे मौका मिल रहा था सबसे बड़े किंगडम में सेफ बनने का, जो कि उसके लिए बहुत ही बड़ी ग्रेट अपॉर्चुनिटी होने वाली थी। अब यहाँ पे देखा जाए तो ये सब लुओ ही की वजह से ही हो रहा होता है, जहाँ पे यू सिंटियानी लू फेंग की तरफ देख कर कहती है कि लॉर्ड लुओ ही, अगर यहाँ पे मैं आपके चेफ को ले लूँ तो क्या आप बुरा तो नहीं मानोगे। तो लू फेंग कहता है कि वो फायर रेलम रेस्टोरेंट को चलाता है, वो मेरा कोई सेफ नहीं है, अगर वो कैपिटल जाना चाहे तो ये उसके लिए और भी अच्छी अपॉर्चुनिटी है उसके ब्राइटर फ्यूचर के लिए। आखिरकार मैं इसके लिए उसको मना कैसे कर सकता हूँ। अब रिसेंट टाइम्स में लू फेंग अपने कल्टीवेशन में जब इमर्स रहता था तो वो फायर रेस्टोरेंट जाया करता था ताकि वो वहाँ के खाने को चख कर अच्छा सा स्वाद का मजा ले सके। फिर वहाँ पे हमें दिखाया जाता है यू सी एन टी एन को जो कहती है कि मेरे रेसिडेंस में सिर्फ एक ही हेड शेफ है, यहाँ पे मैं तुमको सेकेंड शेफ के लिए इन्वाइट करना चाहती हूँ, चिंता मत करो, तुम्हारे अलग ही केव मेंशन होंगे, हम तुम्हारे कल्टीवेशन के लिए रिसोर्सेज भी प्रोवाइड करेंगे जो कि हुआंग सिटी में मिलने वाले रिसोर्सेज थे काफ़ी ज़्यादा होगी। तो ब्लैक बचर कहता है कि योर हाइनेस, ये इन्विटेशन मेरे लिए हॉनर की बात है और मैं इसे तहे दिल से एक्सेप्ट करना चाहूँगा क्योंकि ये उसके लिए बहुत ही बड़ी चांस होने वाली थी और आखिरकार वो इस बड़े से मोमेंट को कैसे जाने देगा, वो इसके लिए मान लेता है। लू फेंग स्माइल करते हुए कहता है कि ब्लैक बचर कॉन्ग्रेचुलेसन। तो ब्लैक बचर भी उसका शुक्रिया अदा कहता हुआ कहता है कि ये सब तो आपकी वजह से ही हुआ है, क्योंकि अगर आप ना होते हम तो मुझे ऐसा कभी मौका मिलता ही नहीं, मिलता ही नहीं क्या मुझे आज तक प्रिंस को प्रिंसेस को देखने का मौका तक नहीं मिलता। तो ये सी एन टी वन हंसते हुए कहते हैं इंडीड ये सब तुम्हारे इसकी वजह से हुआ है ब्लैक बचर, चलो अपने अरेंजमेंट को कर लो, हम लोग यहाँ पे हुआंग सिटी को कल ही छोड़कर जाने वाले। तो ब्लैक बचर भी कहता ठीक है, जहाँ पे उनमें और भी बातें होने लगती हैं। देखो यू सी लू फेंग की तरफ देखती है और वो उसकी तरफ देख कर कहती है चलो हम तुम्हारे लिए कुछ लाए हैं जो तुम्हारे लिए ग्रेटिट्यूड शो करती है, और वो उसके सामने एक बॉक्स को देते हैं। लू फेंग उस बॉक्स की तरफ देखता है जहाँ पे खोलने पे उसे एक पेल सायन लीफ मिलता है जो कि बहुत ही पावरफुल लीफ होता है। जैसे कि आपने एलेक्स में देखा होगा जो गॉलियो की लीफ होती है जो कितनी पावरफुल होती है, मान लो कि उससे भी हज़ार लाख।
करोड़ों गुना पावरफुल होती है, क्योंकि यहाँ के एक लीफ समझ रहे हो कितनी पावरफुल हो सकती है। ऐसे ही लीफ उसमें से होती है। जैसे लूफिंग उसमें से वो लीफ खोलता है वहाँ का स्पेस तक टरार पड़ने लगती है, मतलब वो टूटने लगती है। समझ रहे हो कितना पावरफुल लीफ होता है, सिर्फ एक पत्ते ही। अब यहाँ पे यूसीएन जल्दी से उस बंद उस बॉक्स को बंद करने को कहती है। वो बताती है कि ये पत्ता असल में जीवयान मदर ट्री है जो कि फ्रेशली मैच्योर हुई है और इसे हम लोग इसमें बॉक्स में ही रखे हैं। अगर तुम इसको ज़्यादा देर तक बाहर रखोगे तो ये अपने ऑरा को लूज कर देगी। Luo Feng हैरान हो जाता है कि ये जीवयान मदर ट्री का एक लीफ है। Luo Feng ने अपने इंफॉर्मेशन से ये जाना था कि ये बहुत बहुत रेयर ट्रेजर्स है जो कि डुआनडोंग रिवर लाइनेज में आता है, जो कि पैसों से नहीं खरीदा जा सकता है। अब यहाँ पे वो कहती है कि ये जीवान मैंने आपके लिए दी है जो मेरे फादर ने आपको देने को कहा है, ये मेरे केओस मास्टर और उसके सब ऑर्डिनेट्स की तरफ है, इसलिए मैंने आपको दिया है। अब यहाँ पे वो कहती है लॉर्ड क्या तो आप जानते नहीं इसको यूज़ कैसे करना है। तो Luo Feng कहता है कि मैंने तो ये जाना है कि ये केओस लेयर से रिलेटेड है, लेकिन मैं उतना कुछ नहीं जानता। तो ये सियातियान उससे कहती है कि ये एक स्पेस, आपको पता है स्पेस मल्टी लेयर में भाग मल्टी लेयर में डिवाइडेड है, समझो। अब देखो मैं आपको समझाता हूँ। देखो स्पेस किसी एक नहीं, मान लो कि तुमने कई सारे कपड़ों को रख दिया है तो वैसे लेयर्स बना दो। स्पेस में भी वैसे ही कई सारे, बहुत एक नहीं कई सारे लेयर्स होते हैं। अब देखो उन लेयर्स को मामूली इटर्नल ट्रिगर्स तो फर्स्ट सेकंड लेयर्स को तोड़ सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे अंदर के लेयर्स होते जाते हैं उन्हें तोड़ पाना केओस केओस बंदे के भी बस के बात नहीं होती है। और यहाँ पे अगर कोई नॉर्मल इटर्नल गॉड बंदा गया तो वहाँ पे आराम से वो मारा जाएगा। जिसके बाद वो कहती है कि इन सब लेयर्स के अंदर भी केओस लेयर्स मौजूद है, जहाँ पे तुम्हें कई सारे इन्फिनाइट केओटिक एनर्जी मिलेगी, जिससे कि तुम अपने आप को केओस वर्ल्ड से जोड़ सकते हो, जो कि एक केओस लेयर और नॉर्मल लिविंग स्पेस से बहुत ज़्यादा होती है। अब Luo Feng बड़ी ध्यान से इन बातों को आपकी तरह सुन रहा होता है। यहाँ पे वो आगे एक्सप्लेन करते हुए कहती है कि तुम्हें बस इस पत्ते को ले जाना है ताकि तुम उस केओस वर्ल्ड में ट्रैवल कर सको। नॉर्मली देखा जाए तो कोई भी नॉर्मल कल्टिवेटर्स वहाँ पे अंदर नहीं जा सकता है, लेकिन तुम्हारे पास अगर ये लीफ मौजूद होगा तो तुम्हें कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, तुम आराम से उसके अंदर जा सकते हैं। यूसी स्माइल करते हुए कहता है कि ये तुम्हारे केओस लॉ में बहुत ही अच्छे से कॉम्प्रिहेंशन में मदद करेगी, तुम आराम से इसके डीपर लेयर को जान सकते हो। तो Luo Feng कहता है कि your highness, हमारे गाइडेंस के लिए आपका शुक्रिया अदा। तो वो कहती है कि ये लिफ्ट में फादर की तरफ से अप्रिसिएशन की तरफ था, ये रिवॉर्ड है आपके हर एक चीज़ का किया हुआ मेरे फादर। और वो आगे कहते हैं कि मेरे फादर जो कि गॉड किंग है वो आपको अपना डिस्पल बनाना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं तो आप हमारे कैपिटल में जा सकते हैं, आपको बस तीन टेस्ट पास करने हैं और आप उनके डिस्पल बन सकते हो। देख रहे हो क्या नौबत आई हुई है। Luo Feng सबको अभी डिस्पल बनाता चल रहा है और अभी आया हुआ है गॉड किंग जो आकर Luo Feng को अपना डिस्पल बनाना चाहता है। और यहाँ पे Luo Feng को अब यहाँ पे हमें सिटी लॉर्ड हुयांग को दिखाया जाता है जो कहता है कि कांग्रेचुलेसन ब्लड लू है, ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि यहाँ पे किंग यू के बहुत ही कम डिस्पर्स है, लू फेंग उन सब में से एक बन गया, तो लू फेंग के पास कल्टीवेशन रिसोर्सेज की कमी नहीं होगी। जिसके बाद वो कहते हैं कि यहाँ पे मैं फादर डिस्पर्स को थ्री ट्रायल्स देने पड़ते हैं। अब देखो यहाँ पे वो आपकी मदद भी कर सकते हैं आपके बॉडी को रिफाइन करने में। लू फेंग ध्यान से सुन रहा था। अब देखो बॉडी रिफाइन करने में मास्टर्स की ज़रूरत होती है, लेकिन जैसे कि आपको और हमें पता है कि लू फेंग क्या करने वाला है। लू फेंग के अलग अलग अपने सीक्रेट्स है, अपने अपने राज साथ में उसके पास मोरोसा भी है जिसके तो अलग ही लेवल के सीक्रेट्स अगर रिवील हुए तो यहाँ पे चाहे कितने भी लू फेंग ने अच्छे काम क्यों ना किए हो, मोरोसा को देखकर सबका दिल में लालच आ ही जाएगा, ये लाजमी है ब्रो। अब लू फेंग कहता है मैं इसके बारे में सोचूंगा, वो उसका शुक्रिया अदा भी करता है। अब ये सुनकर सेंट्रल थोड़ा सा थोड़ा सा ये तो होता है रिएक्शन देती है कि ये कैसा बंदा है, इसको गॉड किंग से डायरेक्ट अपना डिस्पल बनाना चाहते हैं। लेकिन ये देखो लगता है कि लॉर्ड लू के पास अलग टीचिंग है। अब देखो यहाँ पे ओरिजिन कॉन्टिनेंट में मास्टर और डिस्पल के बीच में जो रिश्ता है वो फादर और सन की जैसा है, और यहाँ पे धोखा देना मतलब बहुत बड़ी पाप मानी जाती है, जिसके कारण यहाँ पे आपकी इज्जत कोई नहीं करेगा। और यहाँ पे लू फेंग ऐसा नहीं करना चाहता है। अब यहाँ पे लू अब यहाँ पे सिटी लॉर्ड तो समझाते हैं कि लू फेंग ये अच्छा मौका है, लेकिन लू फेंग कहता है कि मैं फिर भी सोचूंगा। अब देखो लू फेंग का कोई इरादा नहीं था डिस्पल बनने का किसी और के अंदर, क्योंकि लू फेंग के अपने सीक्रेट्स होते हैं, अपने राज होते हैं, अपने पावर्स होते हैं, जिसके कारण वो इन सब के अंदर नहीं जाने वाला था। और लू फेंग जानता था कि वो आगे चलकर वो बहुत ही पावरफुल मास्टर बनने ही वाला, तो आखिरकार उसको किसी बैक सपोर्ट की क्यों ही ज़रूरत, जबकि वो फ्री रिलोम करके अपने पावर को बढ़ा सकता है। जिसके बाद ये मीटिंग ख़त्म होती है और वो लोग चले जाते हैं। अब देखो लू फेंग उस बक्से को लेकर अपने पास रख लेता है और यहाँ पे लू फेंग सामने देखता है। अब लू फेंग था निकलने के लिए, क्योंकि उसे भी देखना था कि ये पत्ता क्या कर सकता है। और लू फेंग निकलता है और आगे बढ़ता है, उस स्पेस में जाने लगता है। उस केओटिक एनर्जी में हम देखते हैं वहाँ पे कई सारे बंदे होते हैं। जैसे लू फेंग वहाँ पे जाता है तो जितने भी वॉच ट्रू गॉड होते हैं वो सब लू फेंग को पहचान जाते हैं और साथ में सिटी लॉर्ड भी होते हैं। जिसके बाद लू फेंग वहाँ से निकल जाता है और हमें सीन चेंज कर ओरिजिन कॉन्टिनेंट के वॉइड का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे लू फेंग आगे बढ़ रहा होता है और हमें केओस लेयर को दिखाया जाता है जिसमें कई सारे केओस लेयर्स मौजूद होते हैं। जैसे कि मैंने अभी आपको पहले ही बताया, लू फेंग आगे बढ़ रहा होता है उस वॉइड में चीर कर। अब लू फेंग जैसे जैसे अंदर जा रहा होता है लू फेंग को वहाँ पे केओटिक डेंस एनर्जी महसूस हो रही होती है जो कि चारों तरफ फैली हुई होती है। और लू फेंग ये देखकर हैरान हो जाता है कि ये जीवान वान मदर ट्री के लीफ तो बहुत ही ज़्यादा लाजमी मैजिकल है जो कि इन सबसे Luo Feng को बचा रही होती है। देखो अभी Luo Feng अगर नॉर्मली वहाँ पे जाएगा तो Luo Feng को कई सारी परेशानियों का दिक्कत करना पड़ सकता है, यहाँ तक कि Luo Feng बहुत डीप में गया तो वो मारा भी जाएगा, लेकिन इस ट्री के लीफ की मदद से Luo Feng वहाँ पे अरे बड़े ही आराम से जा सकता है। अब Luo Feng अंदर जाने लगता है जहाँ पे कई सारे केओटिक लॉ मैनिफेस्ट कर रहे होते हैं, कई सारे गोल्डन लाइट्स भी चारों तरफ फैल रहे होते हैं। वहाँ पे मैनिफेस्टेशन बहुत ही ज़्यादा होती है और केओस इन्फिनाइट पॉसिबिलिटीज़ के साथ होती है। मानो तुम नदी में जाके पानी ढूंढ रहे हो, ये तो ऐसा ही हो गया जैसे हम तुम्हें प्यास लगी हो, समंदर में जाके तुम पानी ढूंढ रहे हो, क्या है कि पीने को तो पानी नहीं है, समझ लो ऐसा ही वो केओस में चला गया है और चारों तरफ एंडलेस इन्फिनाइट केओस मौजूद है। ऐसा ही यहाँ पे हो रहा था। अब देखो वहाँ पे केओस एक तरीके नहीं, chaos gold, chaos fire, chaos thunder, chaos कई सारे फॉर्म्स होते हैं जैसे कि Luo Feng डाइवर्सिफाई कर पा रहा होता है। अब Luo Feng उन सबको कंप्रीहेंड कर ही रहा था, लेकिन सडनली वहाँ पे एक फेयरी रेड लाइट आने लगती है जो कि Luo Feng के सीधे तरफ बढ़ रही होती है, जिसको देखकर Luo Feng उसको पकड़ने की कोशिश करने लगता है, लेकिन वो फेयरी रेड लाइट ट्विस्ट करने लगती है Luo Feng के पाम में ही, जिसके कारण Luo Feng को अपनी डिवाइन पावर बर्न करनी पड़ती है उसको पकड़ने के लिए। लेकिन दिखाया जाता है कि वो सिंपल स्मॉल सा क्रीचर इतना आसान नहीं था उसको पकड़ने के लिए, और Luo Feng उसको पकड़ लेता है थोड़ी देर बाद अपनी थोड़ी पावर लगाने के बाद, और वो देखता है और कहता है कि ये क्या है। अब दिखाया जाता है कि उसके हाथ में एक फेरी रेड इंसेक्ट मौजूद था जो कि ग्लो कर रहा होता है। अब ये असल में एक केओस लेयर के अंदर के पाए जाने वाले क्रिएचर्स होते हैं जो कि हमेशा केओटिक एनर्जी में फीड करते हैं। मतलब समझ लो कि Luo Feng को एक खजाना टाइप, नहीं खजाना क्यों, क्योंकि यहाँ पे तो हमेशा से रहते ही हैं। आगे चल के Luo Feng का यही केओस इंसेक्ट्स काम आने वाले Luo Feng को केओस एनर्जी को समझने के लिए Luo Feng उन सबको देखने लगता है और कहता है कि इनके बॉडी में तो बहुत सारे केओटिक लॉ मौजूद है, होंगे क्यों ना। आप समुंदर के तुम जीव से बोलोगे कि इसके अंदर पानी नहीं है, हम तो क्या ही कहोगे। अब यहाँ पे Luo Feng उन सब की तरफ देखने लगता है, उन सब केओस लेवल्स के मिस्टीरियस लेवल्स को भी देखने लगता है। अब ये क्रिएचर अलग अलग लेवल्स के होते हैं, कुछ स्ट्रॉन्ग कुछ वीक, लेकिन स्ट्रॉन्ग बहुत ही रेयरली पाए जाते हैं। और Luo Feng उन सबको देखने लगता है। दिखाया जाता है Luo Feng ने उन सबको स्नैप किया होता है जिसके कारण वो ब्लास्ट भी होते हैं, लेकिन उनकी वाइटलिटी बहुत ही स्ट्रांग होती है। Luo Feng उन्हीं सब के बारे में सोचने लगता है। तो इसी के साथ हमारा ये वीडियो भी खत्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखने वाले हैं कि आगे क्या होने वाला है और Luo Feng कब ब्रेक थ्रू करता है अपने केओस लेवल में, क्योंकि मोरोसा तो कर चुका है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।